आज देश के सम्विधान के 75 साल पूरे हो गए हैं। इस उपलक्ष में पुरानी संसत के सेंट्रल हॉल में विशेश कारिक्रम आयोजित क्या गया। इस इवेंट में राश्टुपती द्रौपदी मुर्मू, उपराश्टुपती जगदीब धनकड, पुर्धानमंत्री नवेंद्र मोदी, लोगसभा में विपक्षक्रनेता राहूल गांधी समेट, सभी सांसत इसमें मौचूद रहे। आयोजिन की थीम हमारा सम्विधान हमारा स्वाभिमान रखी गई है। सम्विधान पारित किया था, जिसे 26 जन्वरी 1950 को देश ने स्विकार किया था, समाजिक न्याय और आधिकारिकता मंत्राले ने 19 नमबर 2015 को एक अधि सूशना जारी की थी, इसमें 26 नमबर को हर साल सम्विधान दिवस की तौर पर मनानी की बात कही थी। मानियों संक्सदगन, सतंत्रता के 25 बर्षो पूर्णे होने कर और में सभी देश बासियों ने आजादी का अम्रुत महस्व बनाया। मनाया। आगामी 26 जानुवरी को हम अपने गणतोंत्रों की 25 में बर्षो गांट मनायेंगे। इस तरह की सुमार हो हमें आप तो की जात्रा का अभलोकन करने और आगे की जात्रा की बेहतर यो जोना बनाने के अपसर प्रधान करते। एसी सुमार हो हमारी एकता को मजबुत बताने की तो था ये दर्षाते हैं कि राष्ट्यों लख्यों को प्राप करने के प्रयासों में हम सोब एक साथ हैं। हमारे स्वादिनता संग्राम के द्वरान उन्नेक मुहान विभुतीयो ने हमारे राष्टियो आदर्सों को रेखांकित किया था। हमारी संभीधान सोबामे हमारे देस की विपुता को अभिव्यकती मिली थी। संभीधान सभा में सभी प्रांतों अच्छेत्रों के प्रतिनिध्यों की उपस्तिती से अखिल भार्योतियों चेतना को सोर मिला रहा है संभीधान सभा के बाद दी बाद तो था सद्दसों के संभधोनों में हमें संभीधान निर्मान की प्रकृरिया के साथ साथ अपने देश के बारे में गेहरे जानकरी प्राफ Marks a historic milestone as we celebrate 75 years since Bharat adopted its constitution. A remarkable achievement for the world's largest and most dynamic democracy. Our nation thrives with remarkable economic growth, robust infrastructure, वीजिस्पय और दिजिटल अप्टिजाप्टिज अधिर्टिंट उसे इंटनेशनिलाइन रिच्टिट एठमट्स, व्हुनिट हमुएपलाइद रिच्छ। और उसे रिचितिृक्टिटी अधिक्राय ऀएंडियन्यय इंदेम। व्होंड खूएबर्सिटिकान कर्दाएंगिया थाओएंग पराइए बाऊना। shaped our nation's destiny, exemplifying decorum and dedication, navigating contentious and divisive issues with focus on consensus and understanding.